Welcome to prakhar academy. आपका स्वागत है आपके चैनल पर। आप देखिए आपके सामने एक आज मोटिवेशनल थॉट है। थॉट है कि विकल्प बहुत मिलेंगे रास्ते को भटकाने के लिए और संकल्प एक ही काफी है मंजिल को पाने के लिए। मुझे बड़ा खूबसूरत लगा था ये स्टेटमेंट, तो मैंने इसको शामिल किया। मैं आपको बता दूँ, देखिए ज़िंदगी में आपको भटकने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सपोज कीजिए कि आपको कोई चीज़ पसंद है, अ, थोड़े से फूडी हैं, सामने देखा कि कुछ, अ, स्टॉल लगा हुआ है, चाट है और ये पापड़ी है, वटेवर जो भी है, और आपका मन कर गया और आप थोड़े से बहक गए। और ये बहुत छोटा सा सुख है खैर, लेकिन कुछ सुख ऐसे होते हैं जिसके चलते पूरी ज़िंदगी जो होती है वो ट्रैक से उतर जाती है। जनरली जिस एज ग्रुप में आदमी को तैयारी करनी होती है वही एज ग्रुप होता है प्यार मोहब्बत का ग्रुप, और यही वो टाइम होता है कि जब हम अपोजिट सेक्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और जिसके चलते हमारा जो लक्ष्य है हम उस लक्ष्य से चूक जाते हैं। कितने भी काबिल आप क्यों ना हो, लेकिन अगर एक बार गाड़ी ट्रैक से उतर गई तो दोबारा अपने साथियों के साथ कंपीट करना मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपसे ये कहूँगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप, आप कुछ ना करें, लेकिन ध्यान रखें, फोकस्ड रहें, आपके, आपका माइंड सेट होना चाहिए कि मुझे क्या करना है और किसको कितना समय देना है। तो इस स्टेटमेंट के साथ कि विकल्प बहुत मिलेंगे रास्ते को भटकाने के लिए, लेकिन आपका जो कंसंट्रेशन है वही अर्जुन की तरह आपको क्या देखना है, आपको चिड़िया की आँख देखनी है, आपको मछली की आँख देखनी है, और आपका जो निशाना है वो अचूक होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी थॉट के साथ। और पहला क्वेश्चन है कि ग्लोबल इलेक्ट्रिकल व्हीकल आउटलुक 2021 ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये की, की गई है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा। ठीक है, और डिटेल अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, सेपरेट इस पर एक वीडियो बनाऊँगा मैं। अगला क्वेश्चन आता है, आरबीआई के फोर्थ डेप्यूटी गवर्नर के रूप में कैबिनेट ने जिस नाम पर स्वीकृति दी है, यानी जिस नाम को फाइनल किया गया है, वो किनका है? वो है टी रविशंकर का नाम है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस ने इसको कवर किया है। Government appoint the Ravi Shankar as the next RBI deputy governor. Shankar fills the vacancy created by the retirement of BP Kanungo on April 2nd after completing 1 year extension. आपको पता ही होगा ये तो बीपी कानूनगो जी के बारे में। और उसके बाद अब इनको अपॉइंट किया गया है फोर्थ डेप्यूटी गवर्नर के रूप में। आप, आप जानते हैं जो हमारा सिस्टम है आरबीआई का, उसमें 5 ये गवर्नर हैं, एक मेन गवर्नर है और 4 उसके डेप्यूटी गवर्नर हैं। ठीक है, तो कानूनगो जी के बाद 3 रह गए थे, तो उस कमी को पूरा करने के लिए अब किसको अपॉइंट किया गया है? टी रविशंकर जी को किया गया है। ठीक है, तो अब आप आगे बढ़ सकते हैं इसमें। The other three RBI deputy governors कौन कौन से हैं? एक आपके हैं एम डी पात्रा हैं, यानी माइकल डी पात्रा हैं, who head the all important monetary policy department. Next है आपके मुकेश कुमार जैन, और एक तीसरे हैं, और तीसरे कौन से हैं? uh, वो है राजेश्वर राव। तो ये तीन आपके मौजूद हैं और चौथे अब आ गए हैं अपॉइंट होकर। क्या नाम है उनका? अभी अपॉइंट हुए हैं रविशंकर। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। ये आप देखिए, ये एक नई न्यूज़ सामने आई है, अभी दो तीन दिन पुरानी न्यूज़ है। गार्डियन ने कवर किया इसको, और ये आर्कियोलॉजी मतलब साइंस वाले ग्रुप में आएगी ये वाली जो क्वेश्चन आएगा। तो researchers shocked to find Egyptian mummy was pregnant woman. देखिए ये एक अपने आप में वाकई एक शॉकिंग खबर है कि हुआ क्या था कि जो आपका ममी था, ये जो कॉफिन था जिसके बाहर एक मेल कैंडिडेट का नाम लिखा गया था कि एक मेल प्रीस्ट हैं और उन्हीं की ममी है, ये जाना जा रहा था। तो पोलैंड में ये जो आपका ममी था इसको जब रिसर्च किया जा रहा था तो तब देखा गया, इसमें देखा गया कि वो क्या है, वो एक गर्भवती महिला थी, और वो गर्भवती महिला जो थी ये अपने आप में एक शॉकिंग चीज़ है। और साथ ही रिसर्च के लिए हमारे पास बहुत कुछ आ गया है कि हम ये सोच सकते हैं, ये रिसर्च कर सकते हैं कि उस कंडीशन में, उन दिनों में जो आपका प्रोसेस था वो किस तरह का था, आ, आ, मतलब डिलीवरी का प्रोसेस क्या था या किस तरह से बच्चे जो हैं वो जन्म लेते थे। तो उसको रिसर्च करने के लिए एक मुद्दा मिल गया है, एक इंपॉर्टेंट खबर है, मैंने कवर किया है इसको। Then researchers shocked to find the Egyptian mummy was a pregnant woman. The archaeologist studying the Warsaw, Warsaw क्या है? ये पोलैंड की राजधानी है, आपको पता होगा। National collection of mummies expected to uncover a male priest. ठीक है, मेल प्रीस्ट जिसको हम मानकर चल रहे थे वो कौन निकली? वो निकली एक pregnant lady. The Egyptian mummy that they expected to be a male priest were surprised when the X-ray and the computer test revealed instead that it was a mummy of woman who had been seven months pregnant, जो तकरीबन सात महीने की प्रेग्नेंट लेडी थी। The researcher said on Thursday it was the world's first known case of such a well preserved ancient mummy of a pregnant woman. The mummy The mummy was brought to Warsaw in 1826 and the inscription on the coffin named a male priest. No previous examination had disapproved the belief that it was a male. तो मतलब इससे पहले उसको एग्जामिन नहीं किया गया। Our first surprise was that it has no penis, उसका कोई पेनिस नहीं था, तो ये सरप्राइज की बात थी। But instead it has the breast, लेकिन उसकी ब्रेस्ट थी, and the long hair. And then we found out that it is a pregnant woman, the Marzena Ozersk and anthropologist का नाम है, and archaeologist told the Associated Press when we saw that little foot and then the little hand of a fetus, यानी जो गर्भ में पल रहा भ्रूण, भ्रूण था उसको उन्होंने देखा कि उसका हाथ जो है उसको वो देख पाए। We were really shocked, और ये देख करके हम शॉक्ड हुए। The researchers estimated the woman was between 20 to 30 year old and said the size of the baby skull suggested she was 26 to 28 weeks pregnant. और देखकर ये लगता है कि वो 26 से लेकर 28, अ, दिनों की, अ, दिनों का, अ, गर्भ था और ऐसे में उसको दफनाया गया। और ये राजा का जो, अ, मकबरा जिसे कहते हैं उसी में उसको दफनाया गया। तो इससे पता लगता है कि वो किसी इलीट ग्रुप से ही थी। और, और भी बहुत सारी बातों के कयास लगाए जा रहे हैं। अभी के लिए बस मैं इसमें इतना ही शामिल करता हूँ। आगे बढ़ते हैं, अ, बहुत लंबा है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, पूरा डिटेल है इसमें। आगे देखिए, the World Press Freedom Day, World Press Freedom Day जिसे कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कहते हैं, ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है थर्ड ऑफ मई को, 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका जो थीम रहा है वो है सूचना से जन कल्याण। देखिए सूचना से जन कल्याण से मतलब क्या है? देखिए जो इंफॉर्मेशन है, अगर टाइमली इंफॉर्मेशन हमें मिल जाए किसी चीज की तो उसके लिए हम अपनी योजना को डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, सपोज कीजिए कि हमें कोई भी इंफॉर्मेशन मिली कि भाई ये बीमारी स्प्रेड कर रहा है, इससे बचाव के ये तरीके हैं, ये तरीके हैं, तो अगर उनको टाइमली आप इंप्लीमेंट कर देते हैं तो चीज़ें आपके फेवर में चली जाती हैं। अभी जैसे आज की डेट में हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन जो है उसका कमी पड़ रहा है, तो ये एक दुखदाई स्थिति है। मतलब एक ऐसी चीज़ की कमी पड़ रही है जो बहुत बहुत ही बेसिक नीड है। और मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो उसमें बात थी कि चाइना जो है उसका मजाक ले रहा है इंडिया का, और ये वास्तव में दुखदाई है। मतलब बहुत बहुत ही पथेटिक सिचुएशन है। और चलिए खैर, हमें कोई राजनीतिक बात नहीं करनी है। तो मुद्दा यह है कि हमें समय से अगर सूचना मिलती है तो उससे हम अपनी योजना, अपनी स्ट्रेटजीज डेवलप कर सकते हैं। चलिए, तो इसमें मैं आपको बता दूँ कि थर्ड ऑफ मई 1991 में नामीबिया में एक विंड हॉक घोषणा हुई जो यूनेस्को के द्वारा की गई, और इसी योजना में या इसी सम्मेलन के दौरान हमने क्या किया, तीन मई से हमने विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाना शुरू किया गया। ठीक है, ये कुछ सूचनाएँ किसके बारे में, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम के बारे में। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए आप, आउटलुक ने इसको कवर किया है। The world press freedom day 2021, the history, significance and much more. The theme for the world press day 2021 is, क्या है वो मैं बता चुका हूं ऑलरेडी हिंदी में, अब इंग्लिश में देख लीजिए, information as a public good. भाई इंफॉर्मेशन क्या है, पब्लिक वेलफेयर के लिए इस्तेमाल होने वाली चीज है। तो यही कहा जाता है कि फ्रीडम होनी चाहिए प्रेस की। प्रेस को अगर बोलने का मौका ही नहीं मिलेगा तो ये तो फिर राजतंत्र वाली बात हो गई। तो हम आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला क्वेश्चन है हमारा स्पेस एक्स। आप जानते हैं एलन मस्क की एक कंपनी जो लगातार नए कीर्तिमान डेवलप कर रही है, उसने हाल ही में किस रॉकेट के माध्यम से 60 स्टारलिंक उपग्रह लॉन्च किए थे, तो ये किए थे उन्होंने अपने विश्वसनीय फाल्कन 9 के साथ। देखिए कुछ क्वेश्चन इसमें इसी वीक के हैं जो छूट गए थे तो वो शामिल किए हैं मैंने। अग-, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके बाद, आपदा के कारण भारतीय खेल उद्योग में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई? तो जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं खेल के, तो वो कौन है केंद्रीय, वो रिजिजू, किरेन रिजिजू, रिजिजू है, और उनके अकॉर्डिंग जो हमारा खेल का परसेंटेज है जो घटा है उद्योग, तो ये उद्योग घटा है थर्टी फोर परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि हाल ही में जर्मनी ने किस देश की बेनिन ब्रॉन्ज कलाकृतियों को वापस करने की घोषणा की है? मैं आपको बता दूं ये टाइम पीरियड है जब नाइजीरिया यानी इस अफ्रीकन मुल्क पर हमला करके वहां की कलाकृतियों को चुरा लिया गया था, या ये कहिए कि उनको कैप्चर कर लिया गया था, उन्हें अपने कब्जे में ले लिया गया था, और वो अब कहाँ थी? वो थी आपकी जर्मनी के पास थी, और जर्मनी के पास थी तो वो अब इसको वापस दे रहे हैं किसको? नाइजीरिया को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद you gov नाम से जो प्रौद्योगिकी रैंकिंग है 2021, उसमें शीर्ष स्थान पाने वाली कंपनियां कौन सी हैं? तो नंबर वन पर रहने वाली कंपनी रही है गूगल, दूसरे नंबर पर व्हाट्सएप और थर्ड नंबर पर फेसबुक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है ऑक्सीजन के जो कॉन्सेंट्रेटर्स हैं, कॉन्सेंट्रेटर आप जानते होंगे, कॉन्सेंट्रेटर्स जो हैं उसके माध्यम से क्या करते हैं कि जो ऑक्सीजन है उसे हम लोग डायरेक्ट यूज़ कर पाते हैं पेशेंट के लिए। वो बताया गया है कि जो हल्का जिनको संक्रमण है, हल्का वायरस का इन्फेक्शन है या थोड़ा माइल्ड लेवल का है, तो ऐसे लेवल पर है क्या कि इसको इंपोर्ट किया जा सकता है, और इंपोर्ट करने में क्या हुआ है कि इसकी ड्यूटी जो आईजीएसटी है उसको 28% से घटाकर कितना किया गया, ये प्रश्न है, तो वो किया गया है 12%। कितना कर दिया गया है? 12%। तो मैं आपको बता दूँ कि एनवायरनमेंट में ऑलरेडी ऑक्सीजन है जो ट्वेंटी पॉइंट समथिंग है, मोटे तौर पर आप 21% मान लीजिए, और 78% आपने पढ़ा ही होगा कि नाइट्रोजन होती है। तो एक नॉर्मल कैंडिडेट के लिए तो बड़ा आसान है कि वो इस हवा से ऑक्सीजन को कंज्यूम कर सके ईजिली, लेकिन एक पेशेंट के लिए बड़ा प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, ये कॉन्सेंट्रेटर यूज़ कर रहे हैं। तकरीबन तीस पैंतीस हज़ार की कीमत के ये कॉन्सेंट्रेटर्स आते हैं और उससे लेकर 2 लाख रुपए तक की कीमत बताया गया है कि इसके बीच में कॉन्सेंट्रेटर्स की कीमत है। और ये क्या करते हैं, ये काफ़ी जल्दी आपको ऑक्सीजन अवेल करा देते हैं, यानी प्रेशराइज करके उस ऑक्सीजन को आपका इस्तेमाल करने लायक ऑक्सीजन बना लेते हैं। और जो इसकी सीव ट्यूब्स होती हैं उनके माध्यम से नाइट्रोजन जो होती है, नाइट्रोजन को बाहर निकाल देते हैं और उसमें सिर्फ ऑक्सीजन जो होती है वो 95% के करीब प्योरिटी के साथ वो आपको उपलब्ध करा देते हैं, यानी पेशेंट को उपलब्ध करा देते हैं। ठीक है, तो ये कुछ बातें हुई कॉन्सेंट्रेटर के बारे में, थोड़ा सा आपको इन्फॉर्म किया कि कॉन्सेंट्रेटर क्या होता है और हुआ क्या है। मेन न्यूज़ देखिए, मेन न्यूज़ ये है कि उस पर निजी प्रयोग के लिए, यानी जैसे हमने पर्सनल यूज़ के लिए इंपोर्ट किया किसको, ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर को, तो मैंने विदेश से मंगाया है तो उस पर जो ड्यूटी लगता था वो लगता था, आईजीएसटी जो लगता था वो 28% था, उसको घटा दिया गया है। क्यों? जनता के हित के लिए, क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट पड़ रही है लोगों का जीवन बचाने के लिए, तो उसे कर दिया गया 12% घटाकर। ये उसी न्यूज़ का पार्ट था। IGST on import of the oxygen concentrators for the personal use has been reduced from 28% to 12% to bring IGST rate on such personal import at par with the commercial import of the same. The Central Board of Indirect Taxes, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम कह सकते हैं सीबीआईसी, उसने ये ट्वीट कर करके जानकारी दी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि वर्ल्ड लाफ्टर डे या विश्व हास्य दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। तो मैं आपको बता दूँ कि मई के पहले, मई के पहले जो पहला जो हफ्ता है उसके रविवार को, यानी पहले रविवार को इसे मनाया जाता है और ये रहा है 2 मई को, इसलिए 2 मई को आपका वर्ल्ड लाफ्टर डे मनाया गया। अगला प्रश्न आता है, हरियाणा के बाद दूसरा राज्य कौन सा है जिसने कि ऑक्सीजन एक्सप्रेस को शुरू करने की बात कही है? तो ये प्रदेश है आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो है वहाँ की राजधानी आपको पता है रायपुर, वहाँ पर मुख्यमंत्री साहब ने भूपेश जी ने क्या किया कि ऑक्सीजन ऑन व्हील कार्यक्रम को शुरू किया, साथ ही साथ जो पीडीएस सिस्टम है उसके माध्यम से फूड डिस्ट्रीब्यूशन की भी शुरुआत की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 400वें यानी 400 आपका जो गुरु पर्व है उस वो किसकी याद में मनाया गया? तो मैं आपको बता दूँ कि आपके जो नवे मतलब जो आपके सिख समाज के नवे गुरु रहे हैं गुरु तेग बहादुर जी, तो उनकी याद में मनाया गया। उनका जन्म कब हुआ था? उनका जन्म हुआ था 1621 में अमृतसर पंजाब में। आप देख सकते हैं 1621 में आप 400 जोड़ेंगे तो कितना बन जाएगा आपका? आपका बन जाएगा 2021। ठीक है, तो आप समझ गए उनकी इसे 400वां पर्व क्यों कहा गया। तो उनकी याद में इसको मनाया गया। अब ये प्रश्न है तो इसके माध्यम से थोड़ा सा सिख संप्रदाय आपको बता देता हूं, जिससे कि कोई कंफ्यूजन आपको ना हो। तो शॉर्ट में जरा फटाफट समझ लीजिए, क्योंकि मैं हिस्ट्री को <laughs> बहुत पसंद करता हूं, इसलिए थोड़ा सा समझा देता हूं। देखिए, सिख संप्रदाय के बारे में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर 10 गुरु हुए हैं और शुरुआत करने वाले श्री गुरु नानक जी रहे हैं। और गुरु नानक जी ने इस धर्म की स्थापना की। पहले गुरु तो गुरु नानक जी हुए, उनके बाद गुरु अंगद देव जी आए, उनके बाद गुरु अमरदास, फिर रामदास जी, फिर अर्जुन देव, फिर हरगोविंद जी, और हरगोविंद जी के बाद हर राय, और हर राय के बाद हरकिशन जी, और हरकिशन जी के बाद तेग बहादुर। तेग बहादुर नवे नंबर के गुरु थे और इनके बाद रहे हैं आपके गुरु गोविंद सिंह जी जी, जिन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। ये बात समझ में आती है। तो ये ये बातें आप याद रख सकते हैं। इसमें कुछ मुख्य बातें बता देता हूँ कि जैसे गुरु अंगद जी जो थे वो क्यों फेमस हैं, वो गुरु गुरुमुखी लिपि के जन्मदाता माने जाते थे। उन्हें लहना के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। और जो चौथे गुरु रामदास जी हैं, उन्हें कहा जाता है कि अकबर ने उन्हें 500 बीघा ज़मीन जो थी वो दान में दी थी। और ऐसा भी जिक्र था उनकी जो वाइफ थी बीबी भानी, तो उनको अकबर द्वारा प्रदान की गई जो भूमि थी वहीं पर अमृतसर नगर बसा था। तो ये कुछ बातें हैं जैसे गुरु अर्जुन देव जी के बारे में कि गुरु अर्जुन देव जी जो थे उन्होंने सन 1604 में सिखों का जो पवित्र ग्रंथ है जिसका नाम आदि ग्रंथ है उसका संकलन किया था, ठीक है। तो ये बात, अच्छा इन्होंने क्या किया था, जो आपका क्या नाम है उसका, जहांगीर, तो जहांगीर का जो पुत्र था क्या नाम था उसका, खुसरो। तो खुसरो जो था वो बगावती हो गया था। किसके खिलाफ, मतलब जहांगीर के खिलाफ उसने बगावत की। अब बगावत करके वो कहाँ पहुँच गया, वो अर्जुन सिंह जी के उसमें क्या कहते हैं उसको, शरण में पहुँच गया। अब यही है कि शरणागत की तो भाई मदद करनी होती है, तो अर्जुन देव जी ने क्योंकि उन्हें संरक्षण दिया, तो इसके, इसके मतलब उसमें इसे अपनी बगावत मानते हुए अर्जुन सिंह जी को फांसी पर चढ़वा दिया गया था, ठीक है। तो ये यहाँ से क्या हुआ था कि सिख धर्म में और आपका मुस्लिम धर्म दोनों के बीच में क्या हुआ, इनके बीच में फिर लड़ाई यानी कट्टर कट्टर दुश्मनी शुरू हो गई थी। उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि हमने जैसे बात की आपकी आ, हर इनकी क्या कहते हैं उसको, तेग बहादुर जी की, तो तेग बहादुर जी के केस में ये था कि तेग बहादुर जी जो हैं ये आपके अपना धर्म परिवर्तन नहीं करना चाहते थे। अब इनके ऊपर औरंगजेब जी जो थे, उन्होंने औरंगजेब ने कहा कि भाई धर्म परिवर्तन की बात की, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कहा था कि मैं वो केश नहीं कटवाऊंगा, मैं सिर कटवा लूँगा, मैं शहादत दे दूंगा, लेकिन मैं धर्म के साथ वो नहीं करूँगा। तो ऐसा करके इन्हें शहीद कर दिया गया था। और आप जो आज चांदनी चौक देखते हैं तो चांदनी चौक में जो शीशगंज है, तो ये वही स्थान है जहां इनको क्या कर दिया गया था, इन इनको क्या कहते हैं उसको, शहीद कर दिया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बातें। अच्छा, इन्होंने क्या किया, इन्होंने आपका क्या कहते हैं उसको, एक सेकेंड, हाँ बस मेन बातें यही थी इसके बारे में, तो इतना मेरे ख्याल में काफ़ी है नौवे गुरुजी के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद 2021-22 के लिए खाद्यान्न कितने टन रहा, तो खाद्यान्न कितने टन रहा, इसका उत्तर है 307 मिलियन टन। अरे लिखना भूल गया, एक सेकेंड, कितना रहा, 307 मिलियन टन। बड़ा लाइट है यार, 307 मिलियन टन। हाँ, कितने टन रहा, 307 मिलियन टन। तो हमारे जो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं जिनका नाम नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं, उन्होंने खरीफ फसल 2021 के लिए कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन किया। और राष्ट्रीय सम्मेलन में क्या कहा, इन्होंने बताया कि कृषि क्षेत्र ने पेंडेमिक होने के बावजूद, देखिए लास्ट टाइम भी आपने देखा सारे के सारे उद्योग जो थे वो डाउन थे, जीडीपी भारत की कितनी डाउन चली गई थी, हैं, और उसके बावजूद भी हमारी कृषि ने पॉजिटिव ग्रोथ शो किया था। तो सेम चीज़ इस बार भी हुआ है कि जीडीपी में वृद्धि करने वाला कौन है, हमारे कृषि, क्योंकि हम भाई कृषि प्रधान देश हैं, तो बट ऑब्वियस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अप्रैल माह में जीएसटी का रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन हुआ है। कितना हुआ है रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन? ये हुआ है आपका एक दशमलव चार एक लाख करोड़ रुपए। कितना हुआ है? एक दशमलव चार एक लाख करोड़। एक बहुत बड़ी खबर है।
बहुत बड़ा अमाउंट है ये, आप समझ सकते हैं इतना पैसा जो है वो हमें प्राप्त हुआ है और बाकी भी हम, हमें सपोर्ट मिल रहा है। बस दुख इस बात का है कि ऑक्सीजन की कमी क्यों पड़ गई हमारे देश में, बस ये थोड़ा सा दुख की बात है, बाकी सब तो ठीक है। चलिए देखिए अब यहाँ पर इस न्यूज़ को देखते हैं। Out of the total amount collected, CGST stood at rupees 27,837 crore, SGST at rupees 35,621 and IGST at 68,481 crore, including rupees 29,599 crore collected on import of goods, and cess is nine, uh, thousand four hundred forty-five crore, including rupees 981 crore collected on import of goods. तो ये न्यूज़ है सिनॉप्सिस में और आप इसको देख सकते हैं। ये बहुत बड़ा अमाउंट, बहुत बड़ा, आप सोच सकते हैं। चलिए इसी न्यूज़ के साथ आगे बढ़ते हैं। किसे युद्धवीर, अ, पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये है डॉक्टर एविता फर्नांडिस। किसने दिया था? ये दिया है आपका हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू जी, उनके द्वारा प्रदान किया गया। अब अगला प्रश्न है कि पहली यूएस, यूएस महिला जो वाइस प्रेसिडेंट रही हैं, अ, मैं, वो मैडम तुषाद वैक्स फिगर बनी हैं। तो ये एक बड़ा न्यूज़ है ये भी कि यूएस की जो महिला वाइस प्रेसिडेंट हैं वो मैडम तुषाद वैक्स फिगर बनी है। तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है कमला हैरिस, सभी जानते हैं। एक नॉर्मल सी इंफॉर्मेशन थी तो मैंने बस शामिल कर लिया। जॉन कॉनार्ड्स, जॉन कॉनार्ड्स कौन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ? देखिए बड़े फेमस आपके तैराक रहे हैं, सभी को पता होगा इनके बारे में, ऑस्ट्रेलिया के फेमस तैराक जॉन कॉनार्ड। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस स्पेस एजेंसी ने शील्ड मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था? तो ये है नासा। नासा को हम क्या कहते हैं? इसका फुल फॉर्म है नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। ये कब बनी? 1958 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में, और चेयरमैन है इसके, अ, बिल नेल्सन। अगला प्रश्न, किस राज्य ने ऑक्सीजन नर्सों की नियुक्ति का फैसला लिया है? तो ये नियुक्ति का फैसला लेने वाले कौन हैं? ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं उद्धव सिंह ठाकरे, सभी को पता है और आप समझ सकते हैं। हाल ही में कृष्णा मूर्ति संथानम का निधन हुआ। वे कौन थे? ये एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने कि पोखरण द्वितीय में परमाणु वैज्ञानिक के रूप में काम किया था। इन्हें सन 1999 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। आपको पता होगा इनके बारे में, अ, 98 के आसपास ये हुआ है। अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट रही थी और तब की बात है ये।
और इन्हें पद्म भूषण मिला है, ये बताई दिया है आपको। और डीआरडीओ की ये उस वक्त के फील्ड, फील्ड डायरेक्टर थे I think. तो चलिए, ये हैं आपके कृष्णमूर्ति संथानम जी। अगला है अदार जो आपके पूनावाला हैं, वो कौन हैं जो हाल ही में चर्चा में रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, आस्ट्राजेनेका जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है उसे बनाने वाली company the Serum Institute of India के सीईओ है, ये थोड़ा मिस टाइप हुआ है, के सीईओ हैं। और ये बनी कब कंपनी, ये 1966 में, हेडक्वार्टर कहाँ है, ये हैदराबादपुर पुणे इंडिया में है। और थोड़ी सी सूचना ये देख सकते हैं, हिंदू ने कवर किया है इनको। द हिंदू कहता है will return to India soon says the Adar Poonawalla. Adar Poonawalla chief executive officer of the Serum Institute of India. ये थोड़ा सा डिटेल इनके बारे में। The Serum Institute of India CEO Adar Poonawalla has said that he will return to India from London in a few days. Poonawalla made the announcement soon after he spoke out about the pressures he was under over the production of the COVID-19 vaccines to meet the ever increasing demand in India as the country battles through a devastating second wave of the coronavirus pandemic. तो वो कह रहे हैं कि हम वो प्रेशर नहीं झेल पा रहे थे जो प्रेशर मुझ पे चारों तरफ से पड़ रहा था। उन्होंने कहा कि जो, जो सीनियर लोग हैं वो मुझे फ़ोन कर रहे हैं और धमका रहे हैं और मुझे ख़तरा है, इसलिए मैं अपनी पूरी फैमिली को लेकर के यूके पहुंच गया हूं। और वहां पर वो कह रहे हैं कि प्रोडक्शन हाउस हम शायद वहां बनाएंगे। और अब देखिए, कह तो वो यही रहे हैं, अब आगे क्या रहा है पर्दे के पीछे तो वो उन्हें ही पता होगा। तो ये कहानियाँ हैं किसके बारे में, अदार पूनावाला के बारे में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में अमेरिकी दूतावास में किसे चार्ज डी अफेयर्स के रूप में नियुक्त किया गया? देखिए मैं आपको बता दूं, चार्ज डी अफेयर्स होता क्या है, जब तक ये राजदूत अपॉइंट नहीं किया जाता तब तक जो एक्सटर्नल अफेयर्स हैं उन्हें देखने वाला जो पद है वो चार्ज डी अफेयर्स है। तो वो अभी अमेरिका ने नियुक्त किया है डेनियल स्मिथ को, जब तक नए आपके राजदूत नियुक्त नहीं होते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। किर्गिस्तान और किस देश के बीच सीमा संघर्ष विवाद में 40 लोगों की जान गई? तो ये क्या है? ये ताजिकिस्तान है। ताजिकिस्तान और किर्गिस्तान दोनों के दोनों यूएसएसआर का पार्ट रहे हैं और यूएसएसआर का पार्ट थे, लेकिन 1991 में हुआ क्या था, यहाँ पर विखंडन हो गया था, सभी देश अलग हो गए और अलग होने के बाद इनका जो बाउंड्री लाइन डेवलप किया गया, तो इनके बाउंड्री लाइन जो डेवलप किया गया उसमें है क्या, बॉर्डर पे एक लंबी सीमा है इनकी, तकरीबन हज़ार किलोमीटर के आसपास की सीमा है जो कि विवादित है इनकी। तो है क्या कि ये विवादित क्यों है? ये विवादित इसलिए है क्योंकि वहाँ पर सही से उसको क्लियर नहीं किया गया कि कौन सा पोर्शन किसका है। तो दोनों पक्ष अपना दावा पेश कर रहे हैं। उस दावे को पेश करने के चक्कर में पहले दोनों पक्षों में क्या हुआ कि पत्थरबाजी हुई और उसके बाद दोनों की मिलिट्री ने क्या किया, फायरिंग शुरू की, फायरिंग खोल दी और उसमें तकरीबन 40 लोग, मतलब ये तो रिपोर्ट में है कि 40 लोग, अब कितने लोग मरे हैं we can't say, लेकिन ये है कहानी। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में आशीर्वाद योजना की राशि को इक्कीस हज़ार से बढ़ा करके कितना कर दिया गया? इक्कीस हज़ार से बढ़ा करके इसको कर दिया गया है इक्यावन हज़ार रुपये। तो ये राज्य कौन सा है? आशीर्वाद योजना पंजाब राज्य की है। पंजाब राज्य की योजना में हुआ क्या है, वृद्धि की गई एक जुलाई 2021 से की जा रही है और इसमें बालिकाओं की शिक्षा और उनके उत्थान के लिए ये आशीर्वाद योजना है, जिसमें साठ हज़ार लोग बेनिफिशरी रहेंगे और इसका जो बजट है वो तकरीबन 180 करोड़ रुपए का बजट है, यानी इतना खर्च वहन करना पड़ेगा आपका राज्य के कोष को, ठीक है। तो उस पर यह भारित होता है। तो ये कुछ सूचना हुई किसके बारे में, पंजाब। पंजाब के जो आपके मुख्यमंत्री साहब हैं, तो मुख्यमंत्री साहब कौन हैं? अमरिंदर सिंह हैं, अमर, कैप्टन अमरिंदर सिंह। और अभी जो है सोनू सूद जी को आप देखते हैं कि वो एम्बेसडर बनाया गया था। और चलिए बस ये कुछ सूचना है किसके बारे में, पंजाब के बारे में। और इसी के साथ thanks for watching this video. और मैं उम्मीद करता हूँ अगर कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो please like, subscribe and share. Have a good night.